हलो गाइज, वेलकम टू आर यूट्यूब चैनल गॉट्क्रेस टीवी, आप सभी का स्वागत है, अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब करने के लिए मैं आपको कमपल नहीं करूँगे, लेकिन मैं चाहूंगी कि ज़्याद से ज़्यादा लोग हमसे जूड़ें और लाब लें हमारे tips का, हमारे experiences का, जो हम लोगों से feedback लेते हैं, वही हम आप से share करते हैं, Recently बहुत सारे मेरे traveling रही है और वह सारे travel में अनुखब भी रही हैं, और सबसे पहले humble humble thank you, gratitude उन सब लोगों के लिए, जो जिन्होंने मुझे recognize किया, और वो जो एक happiness थी कि इतने लोग मुझे जानते हैं, मुझे अच्छा लगा, सब मिले, और सबका एक मिलने का तरीका उनक उनके चेहरे पे दिखाई दे रहा था वो आत्मियता जिसके लिए मैं आभारी हूँ, आप सब की क्योंकि आप सब हैं तो हम हैं, मेरा यही मानना है कि सबका स्ने हो, तभी हम life में आगे बढ़ते हैं, ground से जुड़े रहेंगे, आप लोगों का साथ रहेगा, तभी तरकी कर पाएंगे, सबसे पहली जो इस ट्रिप की खुबसूरती रही हो यह थी, कि लोगों से मिले, दूसरी खुबसूरती यह थी, जो वास्तु में अनुभव होते हैं, सबसे ज़्यादा जब बिजनस की growth में importance होती है, वो होती है employees की, workers की, labor की, जहां पे भी यह दिक्कते हैं, लोग phase कर रहे हैं, सामना कर रहे हैं, उनी का हल निकालने का हमने एक कोशिश की है, क्योंकि problems उन जगों पे, उन बिजनस houses में मुझे देखने को मिली हैं, जहां पे एक तो irregular plots थे, irregular plots में नॉर्थ वेस्ट अगर कटा हुआ है, तो maximum problem होती है कि एक भी employee जो है, बहुत लंबे समय तक वहाँ पर टिक के मन लगा के आप नहीं करता है, रोज आपको समस्या रहती है कि आपने फिर किसी एक को replace किया, दूसरा आया, उसका मन लगा, नहीं लगा, आपके पीट के पीछे वो किस तरीके से conspiracy कर रहे हैं, और दूसरा elemental जो disturbance होते हैं, जैसे कि journal energy का एक अपना element होता है, और उस element से related अगर वहाँ पे color नहीं है, या anti element के colors वहाँ पे हावी हैं, तब भी आपको labor की दिक्कत हैं, और employees के साथ की problems को झेलना पड़ेगा, और ये सब business growth के लिए बहुत मुश्किल का समय रहता है, क्योंकि कोई भी business अकेले नहीं चल सकते, हर business में एक group होता है एक group management होती है, लोगों का सहयोग होता है, उनकी loyalty होती है, और उनका मन में एक रुझान होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वो तब होगा, वो peaceful काम कैसे करेंगे, कैसे कर पाएंगे, इसके लिए मेरे जो, मैंने उनके साथ apply किये थे, जो चीजें, उनके मेरे को अच्छ अगर कटा हुआ है, तो हम उसके अंदर pyramid therapy से charge करके pyramids को स्थापित कर देते हैं, और वहां का जो directional fault है, वो minimize हो जाते हैं, इससे क्या होगा, conspiracies कम हो जाएंगे, और labor की employees की जो problem होगी, या उनका management के साथ तालमेल होगा, वो बहुत ही खुबसूरत हो जाते हैं, और वो मन करवा देना है, ताकि वो जो एक elemental imbalance है, उसको भी cure किया जा सके, अगर वहां पे red है, या black है, ये color हावी है, तो समझ लो कि आपके नुकसान कहीं पर भी थमने वाले नहीं है, labor आपको रोज की रोज दिकत देने वाली है, employees आपको सहयोग नहीं देंगे, कोई नहीं कोई जीव में है, जो उनकी जितनी भी उनके बारे में details है, उन सब को उठा के आपको north east direction में रखना होता है, ताकि employees का मन शांत्रे, उनका मन भटके ना और वो अच्छे से मन लगा के काम करें, business growth के लिए ये tips अगर आप ध्यान में रखते हैं, और साथ साथ में किसी विशेशक केस हैं, या हम लोगों को consult कर सकते हैं, वास्तु विजिट करवा सकते हैं, तो वास्तु जो है, ये एक तरह से sport system है, ये कहीं पर भी नहीं लिखा, कि अगर आप intelligent है, या आप में wisdom है, या आप में management skills अच्छे हैं, तो आपको वास्तु नहीं करवाना, वास्तु तो एक sport system है जो आपको journal energies की तरफ से जो false face करने बढ़ रहे हैं, जो दिक्कत ही आ रही है, उनका समाधान वास्तु ही कर पाता है, तो वास्तु करवाईए और अपने business को grow कीजिए, यही मनो कामना के साथ, यही कामना के साथ, यही इच्छा के साथ, हम share कर रहे हैं, और हमें consult करना है तो